अधिपुष फिल्म देख ली है और टोले अंकल न अशुक साब का बहुत बस्वागत है क्या करना च्राएंगे फिल्म को लेकर यह है कि जो 3D में इसके जो भुकिंग है अच्छे कासे हैं और पब्लिक इसे ज्यादा तर 3D में पसंद करेंगी लेकिन मैंने खान लिया था कि आज मैं यह मुवी 3D में नहीं देखूंगा क्योंकि जैस्री राम के बारे में जो है रामायड की जो है बहुत साल पहले जो श्री जो रामानन सागर जी ने जो मतब बनाई थी आज जो है अलग तरीके से हमें उम्रा उसर ने यह मुवी को जो मतलब उता रहा है बहुत सबसे जादा जो है ना इसके अंदर जो हनुमान के रोल कुल रोल जो काम किये है और दतत्रे नागे नागे वह और से पली खान का जो मतलब जो हाइड जो बता है ना उसमें मुझे बहुत सबस्क्राइब जिस हिसाब से दिखाया ना ओम राउत में बहुत अच्छा लग रहा था पहले ही आप लोगों पहले हां इसका टेलर आया था उसके ऊपर बहुत सी बाते चली थी और पब्लीक उसे जो है नाकार दिया था इसलिए जो है से पली खान का जो है कहीं भी पोस्ट नहीं के वजह से मतलब उन्होंने नहीं चाहती और वापस कुछे इसले उन्होंने नहीं लगा लेकिन ऑफ पूरी मुई में देखने को नहीं मिली कि कुछ गलत हुग रहां आपका महोला कैसा जैसे लगा हम ने गर में चीज है वो इतिहासिक जो है ठेटर में ही देखना चाहिए तो यह जो है वर्ड फेमस गेटी गिलेक्सी जो कि आज मैं ठान लिया था कि यह मूवी को उसी में देखने हो चाहिए तूडी हो चाहिए त्रीडी हो तो को मुझे जाजा तर अच्छा अच्छा है ना वही बजरंग बली का इसलिए निदेखान था काम नियुकाश त्रहराओ अच्छा यह थोड़ा सा मुझे लग रहा है तो त कि 3D में जो देखे हैं कि उसका बी एफेक्स में कुछ प्राबलम है इसके लिए मैं देखा निए सबसे अच्छा जादा मुझे यही लगा कि पूरे मुवी में जो है जय स्री राम के नारे इसमें बताया है और जय स्री राम करके जो डोल के साथ जो मुजिक बताया बहुत अच्छा लगा थेटर में माहूल पब्लिक थी अच्छा मज़ेदार था मैं यहीं बोलूंगा हर एक ओडियन से हर एक फेमिली से कि जैसे आप लोगी ने रामायड देखे खेत खलियान छोड़के ददस मीनोट के मिनट के एपीसोड देखे रामानन सागर के आइसे ही जो है तीन गंटे में आपको ओम राहूत की एम मूवी जो है आपको बहुत अच्छी जो है मतलब है अच्छी लगेगी एक बार आप जरू फेमिली के साथ देखो पूरा का पूरा पाच अच्छी पर देखो